क्या कहेंगे यूके के प्राइम मिनिस्टर कह रहे हैं I am proud Hindu, मंदिर जा रहे हैं, पूजा पाठ कर रहे हैं।
देखिए, इंडी जो सुनक जी ने जो खासकर जो प्राउड किया है, हिंदू धर्म पर किया है, तो आपको अच्छी तरीके से पता है और पूरे दुनिया को पता है कि हिंदू धर्म में जो आज भूचाल मची है, हिंदू धर्म खतरे में है। तो नरेंद्र मोदी जी सुनक जी को यहाँ प्रायोजित तरीके से ये बुलवा रहे हैं कि हिंदू धर्म यहाँ खतरे में है, लेकिन जहाँ उन्हें सम्मान मिला है, जहाँ का वो राष्ट्रपति बने हैं, प्रधानमंत्री बने हैं, तो आप पता लगा लीजिए कि उस कंट्री में हिंदुओं की संख्या कितनी है। अगर वो हिंदुओं पर प्राउड है, आप अगर पूछिए उनसे भी सवाल, सुनक जी से पूछ लीजिए कि अगर प्राउड आप हो रहा है आपको हिंदुज्म पर, तो आपको हिंदू धर्म फैल जाना चाहिए था।
एक परसेंट हिंदू है वहाँ।
लंबे समय से यूके में रह रहे हैं, लेकिन हिंदुओं की संख्या कितना बढ़ा पाए? तो इसका मतलब है कि सुनक जी हिंदू आइडियोलॉजी को मानते नहीं हैं, सिर्फ प्रधानमंत्री के कहने पर। जो प्रधानमंत्री जी आज पूरे भारत में कह रहे हैं, आरएसएस बोल रहा है कि हिंदू धर्म खतरे में है, तो ये सुनियोजित तरीके से कहवाया जा रहा है।
अरे हिंदू द्वार पूजा की थी, तमाम चीजें की थी,
आप मुझे बताओ, वो हिंदू धर्म को मानते, मुझे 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 उससे कोई तकलीफ नहीं है, लेकिन मुझे ये बताओ कि जो इतनी बड़ी कुर्सी पर जहां बैठ गए यूके में, लेकिन बताओ कि कितने लोगों को आज तक उन्होंने हिंदू बनाया।
कलावा पहनते हैं हाथ में हमेशा।
अगर हिंदू कंसेप्ट जिस पे वो प्राउड कर रहे हैं, तो पूरे यूके को यूके को हिंदू हो जाना चाहिए था, जबकि हिंदुओं का वन परसेंट भी आबादी नहीं है। इसका मतलब है कि हिंदू धर्म एक छल है, एक धोखा है, जिस पे प्राउड नहीं किया जा सकता है। क्योंकि उस सुनक को पता नहीं है कि भारत अछूत, जो अछूत हिंदू धर्म में जो खासकर जो कुछ जातियां हैं, बहुजन समाज की जातियां, जिनको अछूत करार दिया है, वो कैसे जी रहे हैं, उन सुनक को कहाँ पता है। सुनक,
जनता गर्व कर रही है कि यूके का प्राइम मिनिस्टर भारतीयता दिखा रहा है।
मैं कह रहा हूं कि यूके के प्राइम मिनिस्टर भारतीयता दिखा रहे हैं, मुझे उससे भी कोई तकलीफ नहीं है, लेकिन मैं ये जानना चाहता हूं कि अगर हिंदू आइडियोलॉजी को पसंद करते हैं सुनक जी, तो एक बार भारत के अछूतों की गलियों में चला जाना चाहिए, एक बार उनसे मिल लेना चाहिए जिनके पुरखों के लोगों को स्कूल में पढ़ने नहीं दिया, तालाब से पानी पीने नहीं दिया, बहुसंख्यक बहुसंख्यक पचासी परसेंट लोगों को शूद्र साबित कर दिया, शूद्र कर दिया, नीच कर दिया। जरा उसके बारे में एक बार उन्हें जानना चाहिए।
सड़कों पर जाके वो और उनकी पत्नी दोनों ने सड़कों पर जाके बच्चों से मिले हैं, उसकी तस्वीरें वायरल हो रही हैं।
भारत सुनक का देश नहीं है। अब आप मुझे बता दो, भारत में अगर 140 करोड़ आबादी इस देश में हो गया है, तो अगर शूद्रों को हटा दो, बौद्धों को हटा दो, पारसियों को हटा दो, जैनों को हटा दो, और अन्य सिखों को अगर हटा दो, अगर तो आपको पता चल जाएगा कि भारत में भी हिंदू आइडियोलॉजी को, हिंदू धर्म के मानने वाले कितने लोग हैं। भले ही आज सत्ता पर छल से बैठ गए हैं तो आज बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं, हिंदू धर्म की बात कर रहे हैं, लेकिन सच्चाई क्या है ये किसी से छिपा हुआ नहीं है। ये रियल में जो कहते हैं मोदी जी कि ये खतरे में है, तो सही में ये खतरे में है, क्योंकि अब हम छोड़ करके हम छोड़ करके जाने वाले हैं, अब कामर हम ढोने वाले नहीं हैं। हमारा समाज रास्ता अंबेडकरवाद की तरफ ले लिया है, हम टर्न हो गए अंबेडकरवाद की तरफ। हम बुद्ध और पुराना जो घर, हम कोई धर्मांतरण करने वाले नहीं हैं। ये बुद्धिज्म जो है हमारा पुराना घर है, ये हिंदुओं ने फंसा करके, ब्राह्मणों ने फंसा करके, मनुवादियों ने फंसा कर पचासी परसेंट लोग को रखा था, वो सारे लोग अंबेडकरवाद और संविधान की तरह चल दिए हैं। अब तो रियल में हिंदू धर्म खतरे में पड़ गया है। अब बचाओ, हिम्मत है तो बचाओ, अब सुनक को लेके आओ, या आप आरएसएस नरेंद्र मोदी जी जिसको लेकर के आओ, लेकिन अब हिंदू धर्म बचने वाला नहीं है, क्योंकि हिंदू धर्म सब छोड़ने वाले हैं। हम शूद्र छोड़ने वाले हैं, ओबीसी छोड़ने वाले हैं, एससी छोड़ने वाले हैं, एसटी छोड़ने वाले हैं। आप बताओ एसटी तो नहीं है, छोड़ दो।
अरे मोहन भागवत ने कहा है कि इंडिया में रहने वाले हर एक इंसान जो है हिंदू ही है।
मोहन भागवत के बाप का ये देश नहीं है, ये ये जो भारत देश है, ये भारत देश बाबा साहब अंबेडकर का संविधान का देश है। यहाँ हमारी आज़ादी है कि हमें हिंदू रहना है कि सिख रहना है कि पारसी रहना है कि जैन रहना है, इस देश के लोग तय करेंगे। और इस देश के पचासी परसेंट जब शूद्र हैं, जब मनुस्मृति बनाया और मनुस्मृति में पचासी परसेंट लोगों को अछूत करार दिया तेरे धर्म ने, ये कोई और ने नहीं, ये धर्म ने हमें अछूत करार दे दिया है, तो फिर हम हम कैसे आपके साथ हैं? हम हिंदू कैसे हो सकते हैं? हिंदुओं में हमारी गणना नहीं करे, हम हिंदू नहीं हैं। हम आज भी मैं कह रहा हूं, आप देखो इसी बात के लिए तो अब सरकार के आंकड़ा में बौद्धों की संख्या जो बताई जाती है, सरकार के आंकड़ा में जो आज जो जैनियों का आंकड़ा बताया जाता है, पारसियों का आंकड़ा जो बताया जाता है, पंजाबी सिखों का जो आंकड़ा बताया जाता है, ये बहुत एक धोखा है। बहुसंख्यक बताने, हिंदुओं को बताने के लिए ये बहुत बड़ी कॉन्स्पिरेसी है, साजिश है। इसलिए बिल्कुल मैं कह देना चाहता हूं कि कोई बचा नहीं पाएगा हिंदू धर्म को।
मतलब आप
हिंदू धर्म यहाँ चंद लोग हमारी संस्कृति को मिटा करके जबरदस्ती तलवार के नोक पर जबरदस्ती लोग को स्वीकार कराया था। हम पुनः अपने घर में वापसी कर रहे हैं और बहुत जल्दी, बहुत जल्दी ही कुछ ही दिन में भारत बौद्धमय होगा, सम्राट अशोक का वापस आएगा, बाबा साहब अंबेडकर का देश बनेगा, भगवान गौतम बुद्ध को सपने का भारत बनेगा। हम पुनः अपनी पुराने भारत में वापस करेंगे।
अरे वो संविधान ही खत्म कर देंगे तब तक।
इन्होंने तो अरे संविधान कैसे ही खत्म कर देंगे? संविधान इतनी कमजोर चीज नहीं है। भारत के 120 करोड़ भारत के भारत के 120 करोड़ लोगों का आस्था है, विश्वास है, संविधान हार्ट है, हृदय है, उससे अगर छेड़छाड़ हुआ तो आप इमरजेंसी एक्ट करार दिए हो, भारत एक नया क्रांति का रास्ता ले अपना लेगा और जिसमें बच नहीं पाएगा मनुवादी।
बदलने की उठ रही है कि नहीं? नए संविधान की ज़रूरत हो गई है भारत को।
मैं साफ साफ आपको कह देना चाह रहा हूं, ये गलती नहीं करे। संविधान की तरफ छेड़ने का इशारा तुमने किया, उसका परिणाम कर्नाटक में आ गया है। संविधान की तरफ आंख उठाया, उसका परिणाम हिमाचल भी आया। और आप कुछ दिन पहले आप लोगों ने देखा होगा जब सात सात विधानसभा का सीटों का परिणाम आया, जिसमें छह राज्यों का चुनाव हुआ, भारतीय जनता पार्टी औंधे मुंह गिर गई, धूल चाट गई। ये संविधान के खिलाफ जाने का, संविधान के विरुद्ध साजिश करने का, ये सेंगोल लाने का ये नमूना है। और चौबीस में, चौबीस में अपना हार स्वीकार कर ली है भाजपा। चौबीस में नरेंद्र मोदी जी हताश बैठ गए हैं, इसीलिए सुनक को लेकर के आ रहे हैं। लेकिन सुनक नहीं बचा सकता है, अगर कोई बचाएगा तो सिर्फ हमारा संविधान बचाएगा और बाबा साहब का बहुजन समाज के लोग बचाएगा। लेकिन बहुजन समाज निर्णय ले लिया है कि अब हमें अपना सरकार बनाना है, अपने संविधान का सरकार बनाना है, जहां हमारी सम्मान हो।
लोग कह रहे हैं कितनी शर्म की बात है, यूके का प्राइम मिनिस्टर कह रहे हैं I am proud Hindu, लेकिन यहाँ के लोग जो है वही एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं।
क्यों करेगा? हम पूछते हैं कि जो दवाई हमें सूट नहीं करता है, सुनक को फायदा किया होगा कहीं ना कहीं से, सामंती और सामंती और कोई अपर क्लास के घर में पैदा लिए होंगे सुनक। सुनक कोई दलित का बेटा नहीं है, सुनक कोई पिछड़ा का बेटा नहीं है, सुनक कोई आदिवासी का बेटा नहीं है, ये इसके बारे में भी पता लगा लीजिए। तो जो दवाई फायदा नहीं करे वो दवाई को बदल देना चाहिए। तो आज भी मैं कहता हूं, जो हिंदू धर्म है, हिंदू के जो देवी देवता हैं, विभाग बाई अलग अलग, आज तक हमको फायदा नहीं हुआ। हम लोगों ने क्या नहीं किया? कौन से मंदिर में दान नहीं दिया? देवी कौन सी देवी को दान नहीं दिया? कौन सी मंदिरों में चढ़ावा नहीं चढ़ाया? कौन सी मन्नत नहीं माना? कौन से ब्राह्मण को पूजा नहीं किया? अगर हमको फिर भी कोई लाभ नहीं हुआ, हमारे घरों में आज भी चिराग नहीं जला, आज भी रोशनी हुई, आज भी हमारे यहाँ, आज भी देखो, एक तुम पत्रकार हो जो हमारी सोसाइटी से हो, एक तुम पत्रकार हो जो बहुजन समाज के पत्रकार हो, आपका भी नाम दे दिया, आप भी मीडिया हो, लेकिन आपका नाम बहुजन मीडिया हो, आप शूद्र मीडिया हो। और एक मीडिया इस देश में है जो इसका एक अलग कैटेगरी है, जरा उनका चेहरा भी मिला लेना, उनका और अपना दोनों मिलाओगे तो मालूम पड़ेगा एक देश का है और एक देश का बाहर का है। तो लड़ाई बाहर और भीतर का है।
आप भी मानते हैं, आप मानते हैं सनातन जो है डेंगू मलेरिया की तरह खत्म होना चाहिए।
सनातन डेंगू मलेरिया वो है जो सनातन धर्म को हिंदू धर्म में परिवर्तन करने का काम किया है। मैं कहता हूं डेंगू मलेरिया नहीं, एड्स है, इसको हम एचआईवी कह सकते हैं। मैं दावे के साथ कह रहा हूं, हमारा जो सनातन धर्म है वही बुद्ध धर्म है, लेकिन उस पर कब्जा किया। आप निकाल निकालिए,
लगातार एफआईआर हो रहे हैं, जिन्होंने कहा उन पर एफआईआर हो रहे हैं।
कर दो आप है। मैं तो आज भी मैं कहता हूं मेरा नाम लिख लो और एफआईआर पहले कर दो। तुम्हारे ऐसे देश में रहने से तो अच्छा है जेल में रहूं, लड़ाई में रहूं। आज भी हम लड़ाई में जाना चाहते हैं, हमें कोई डर नहीं है, हमें कोई परवाह नहीं है। लेकिन आज भी मैं कहता हूं, मैं इस भारत को स्वीकार नहीं करूंगा जो भारत नरेंद्र मोदी और मोहन भागवत जी चला रहे हैं।
सर जी ट्वेंटी अभी जो सम्मेलन हुआ था वहाँ के जो मेहमान आए थे उनको जो है कि यात्रा करवाया गया राजघाट और आदि गांधी जी के यहाँ जो है कि उनके समाधि पर ले जाया गया था वहाँ पर उन लोगों को, और वहाँ पर जो है कि अंबेडकर की मूर्ति ना देखने पर वो जो मेहमान लोग थे वो नरेंद्र मोदी से पूछ बैठे कि बाबा साहेब की हम जो है कि मूर्ति कहाँ पर है।
देखिए, ये लोग बाबा साहब के विरोधी शक्तियां हैं, बाबा साहब के विचारों को खत्म करने पर तुला है, बाबा साहब विचारों को मिटाना चाहता है, तो ये लोग बाबा साहब का दर्शन कैसे कराएंगे? लेकिन बाबा साहब तो दुनिया का सूरज है, कोई माई का लाल पैदा नहीं लेगा जो बाबा साहब को रोक पाएगा। आप जाओ, आप निकालो, दुनिया की कोई भी देश में जाओगे, अगर उनके लाइब्रेरी में जाओगे या आप, आप दुनिया की किसी भी देश में जाओगे, अगर कोई इंस्टीट्यूशन संस्था में जाओगे, अगर पहला कोई नाम आएगा तो बाबा साहब अंबेडकर का नाम आएगा, पहली कोई तस्वीर दिखेगी तो बाबा साहब अंबेडकर का तस्वीर दिखेगा। तो बाबा साहब क्या करेगा? और आप जी ट्वेंटी में ये राजघाट का दर्शन करा रहे थे, हम तो कहना चाहते हैं कि प्रधानमंत्री जी राजघाट का आपने दर्शन कराया, अरे आपको तो भीख मांगने के लिए कम से कम जो आपने जो झोपड़पट्टियों को चूड़ा, जो झुग्गियों को तोड़ा, आपको तो उसे दिखाना चाहिए था। आपने झुग्गियों पर पर्दा लगा दिया, आपको तो उसको दिखाना चाहिए था कि हम ये भारत चलाते हैं, एक कनाट पैलेस के पास भारत चलाते हैं, एक राजघाट के पास भारत चलाते हैं, और एक, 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 एक जो जहां आप कार्यक्रम कर रहे थे, जो उसके सामने में जो कुंज विहार है, कुंज विहार का एक भारत है, जहां, जहां पर गंदगियों को छुपाने के लिए, जहां के बस्तियों में रहने वाले जिनकी माली हालत को छुपाने के लिए आपने पर्दा लगाया। हम तो कहते कह रहे हैं अभी तक जो ये देश की हालात रही है, आज भी विश्व के करीब करीब देखो उसका ये भारत कर्जदार है। अगर दिखाना था तो आपको कुंज विहार को दिखाना था, अगर दिखाना था तो यहाँ को सलम को दिखाना था, अगर दिखाना था तो गरीबी रेखा से जीवन बसर करने वाले उन लोगों को दिखाना था, अगर दिखाना था इस देश में भिखारी की तरह जिंदगी जीने वालों उनको दिखाना था प्रधानमंत्री जी, पर आपने उसको नहीं दिखाया। आपने जो दिखाया वो ऐसी कोई बात नहीं है, वो भी नहीं सिर्फ देख के गए हैं। भारत के सारे रिपोर्ट, भारत के सारे रिपोर्ट गए, और एक रिपोर्ट उसका भी नोट कर लो जो पूर्व के राष्ट्रपति अमेरिका का बराक ओबामा जी ने कहा कि भारत के लोगों, भारत के मूल निवासी कमजोर वर्ग के लोगों, ये भारत को संभाल लेना, जो 10 साल के शासन में जो खासकर संघ परिवार और नरेंद्र मोदी जी जो अभियान चला रहे हैं, ये देश का जो खासकर जो भाईचारा है ये खत्म होने वाला है, देश में मोहब्बत खत्म होने जा रहा है, देश में लोकतंत्र खत्म होने जा रहा है, देश के संविधान खतरे में पड़ने जा रहा है। इसलिए देशवासियों को इशारा किया है।
सर,
अगर मैं झूठ बोल रहा हूं तो पता लगा लो आप।
सर जिस थाली में मेहमानों को खाना खिलाएगा, छप्पन भोग लगाएगा, उसी थाली में जो कि भारत का जो राष्ट्रीय चिन्ह है अशोक स्तंभ का उसमें चिन्ह बना है, उसी थाली में खिलाएगा, क्या अपमान नहीं है?
ये अपमान कोई पहली बार नहीं कर रहे, ये अपमान जो अशोक चक्र जो हम शान से अपने तिरंगा में लहराते हैं, ये अशोक स्तंभ है जो हम भारत के पार्लियामेंट में भारत स्तंभ के रूप में दिखाते हैं, ये भारत की पहचान के रूप में जो अशोक चक्र और अशोक स्तंभ को दिखाते हैं, इसका अपमान को ये पहली बार नहीं। भारत में दो देश और दो व्यवस्था बनाया तो भारत में प्रधानमंत्री जी ने एक नया अलग लोकसभा भी बना दिया, एक पार्लियामेंट बनाया, जहां पर अशोक स्तंभ अशोक चक्र के जगह पे सेंगोल स्थापित करके बता दिया कि दो तरह का भारत चलता है, दो तरह के लोग भारत में रहते हैं। इसलिए कोई अपमान करना कोई नई बात नहीं है। आज भी यहाँ पचासी परसेंट जो बहुजन है आज भी अपमान का जिंदगी जीते आया है, लेकिन अब हम बिल्कुल अब वो जिंदगी जीना नहीं चाहते हैं। हम चार चार आज हाथ करना चाहते हैं, हम लड़ना चाहते हैं। बहुजन आज तैयार है। आज हम जहां आए हैं, एक कार्यक्रम की तैयारी हो रही है। ज्योतिबा फूले का चौबीस, चौबीस सितंबर को एक सौ पचास साल पूरा हो रहा है। सत्य शोधक, सत्य के शोध करके जो महापुरुष ने जो हमें मार्ग दिया है, जिस मार्ग को बाबा साहब अंबेडकर ने जो अपनाया है, आज उस विचार के लिए भी हम तैयारी कर रहे हैं। अब बहुजन वो बहुजन नहीं है जिसको आप पच्चीस किलो और बीस किलो चावल दे करके आप वोट ले लोगे, पच्चीस किलो राशन दे करके उनकी अधिकार आप ले लोगे। तो मैं दावे के साथ आपको कह देना चाहता हूं, अब बदल गया है भारत। मोदी जी अब वो भारत नहीं है, अब ये नया भारत हो गया है। अब ये भारत अंबेडकर का भारत हो गया है। अब इस भारत में उम्मीद मत रखो, और अगर उम्मीद रखते हो तो बहुत बड़े मूर्ख हो, क्योंकि आपको नमूना आया है, नमूना आया है, अरे आया है। सात सीटों में पांच सीट बुरी तरह से हारे हो, जमानत नहीं बची है। तीन तीन राज्यों का नमूना आया है जहां औंधे मुंह समाप्त हो गए हो। भाजपा समाप्त होने वाली है और संविधान, संविधान का देश बनने वाला दो हजार चौबीस।
सर, जिस तरह से आप बोल रहे हैं, जिस तरह से उदयनिधि को गला काटने पर इनाम रखा गया, उसी तरह आपको कहीं जुबान काटने पर इनाम ना रख दिया जाए।
कितने लोगों को काटोगे तुम? मुझे गला काट दो, मेरा जवान काट दो, मुझे कोई बात नहीं है। लेकिन आज इस अंबेडकर भारत में दो ही बात है, एक ब्राह्मणवाद है, एक अंबेडकरवाद है। अंबेडकरवाद को मानने वाले लोग हैं, एक तरफ पंद्रह परसेंट लोग हैं, एक तरफ पचासी परसेंट लोग हैं। अरे पर अकेला राजेंद्र नहीं, पंद्रह लाख लोगों को भी अगर जीवान काट दोगे, पंद्रह लाख लोग को भी अगर सलम कर, सर कलम कर दोगे, तो भी, भी अंबेडकरवाद पराजित होने वाला नहीं है। समय आ रहा है, समय आ रहा है, ये बाबा साहब का देश बनने जा रहा है। चिंता करने की बात नहीं है। जब ये जो ये गोदी मीडिया का अंत होगा तो आप लोग, आप लोग को भी मैं कहना चाहता हूं, आप लोग को भी न्याय मिलेगा। आप भी ये देश सेवा कर रहे हैं। देश का हालात आज जो गोदी मीडिया में जो कुछ बैठे हैं, जो तथाकथित लोग हैं, उनको अवार्ड नहीं मिलेगा, उन्हें पेंशन नहीं मिलेगा। आप बताओ आज के मीडिया क्या दिखा रहा है और आप क्या दिखा रहे हैं? आप गरीबी दिखा रहे हो, अस्पताल में दम कैसे मरीज तोड़ रहा है वो दिखा रहे हो, दवाई के बिना समाज कैसे लोग कैसे मर रहे हैं वो आप दिखा रहे हो, बच्चों को शिक्षा नहीं मिल रहा है वो दिखा रहे हो। और एक देश में एक मीडिया ऐसा भी आया है जिसको गोदी मीडिया बनते हो, बन गया है, मोदी मीडिया बन गया है, जो सूट बूट दिखा रहा है, प्रधानमंत्री का जूता दिखा रहा है, प्रधानमंत्री का कपड़ा दिखा रहा है, प्रधानमंत्री का कलम दिखा रहा है, प्रधानमंत्री का बटन दिखा रहा है। कितनी बड़ी दुख की बात है जिसे सरकार के एक एक नाकामियों को जनता के बीच ले जाना चाहिए था। आज अफसोस की बात है, वो सरकार के तलवे चाटने में बैठा है। मैं धन्यवाद देता हूं, धन्यवाद देता हूं, गर्व करना आप लोग बहुजन मीडिया के नाम पर, सोशल मीडिया के लोगों, आपके बहादुरी से भारत बदल रहा है। आप लड़ोगे, आप मजबूती से टिके रहोगे, तभी हम 2024 में बदल पाएंगे, क्योंकि आप ही संदेश दे रहा हूं। जब खोलते हैं यूट्यूब मुझे छाती ऊंचा हो जाता है, जब खोलता हूं यूट्यूब Facebook तो आपका खबरें देखता हूं। गोदी मीडिया का लात मारते लोग रहते हैं और आपकी तारीफ होती है। इसलिए मुझे पूरा विश्वास है कि मीडिया के लोग आज जो सोशल मीडिया का काम कर रहे हैं, हमारा जो समय आएगा तो आप ही असली मीडिया बनोगे, आपकी ही यह रहेगा। आज देखिए, आज हमारे सामने एक महिला आई है, एक महिला इंसाफ के लिए आई है, और ये महिला आई है जो नोएडा में एक इंस्पेक्टर ने आज इस देश में जहां योगी बाबा, आप आइए इधर पर, योगी बाबा जहां राज्य के मुख्यमंत्री हैं और एक दिन प्रधानमंत्री बेटियों को कहते हैं बेटी पढ़ाओ और बेटी बचाओ। आज देखो एक बेटी यहाँ आके खड़ी है, एक बेटी की आवाज है, एक बेटी नोएडा के पुलिस स्टेशन में वो जाती है और पुलिस स्टेशन में जाने के बाद में इंसाफ मांगने जाती है इंस्पेक्टर के पास, और वो, वो वहाँ का आईओ, वो वहाँ का जो प्रभारी रहता है, वो महिला को ले जाता है अपने कमरे में और परमे कमरे में ले जा करके और बलात्कार करने का काम करता है। महीनों से बेटी, ये बेटी, ये लड़की इंसाफ की पुकार कर रही है, न्याय मांग रही है, लेकिन इंसाफ नहीं मिल रहा है। आज मामला बड़े जोरों पर बढ़ गया है। मैं आप लोग से आग्रह करूंगा, इस स्टोरी को बनाइए और पूरे देश में भेजिए। और उसका नाम लांबा है, जो लांबा आज भी सरकार के गिरफ्त से दूर है, जो एक ये बेटी के साथ जो रेप किया है, न्याय के नाम पर रेप किया है, कार्रवाई के नाम पर रेप किया है, ये बाबा का मॉडल है, ये नूह का मॉडल है। ये देश में देखो, ये, ये मॉडल जो है वो आपको मणिपुर का मॉडल है, ये हाथरस का मॉडल है। ये देखो देश में, ये आप देखो, ये आपको कानपुर देहात का मॉडल है। ये क्या है देश में, ये बताओ आप, क्या हालात हो रहा है देश में। इमरजेंसी से भी खराब इस देश की हालात।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।